जीवन में जब भी धन की समस्याएं आती हैं तो इस समस्या के साथ बहुत सारी और भी परेशानियां आ ही जाती हैं, क्योंकि सिर्फ धन की समस्या और भी परेशानियों को बढ़ा देती है। और जब भी किसी व्यक्ति के साथ ऐसा होता है तो ना चाहकर भी उसे टेंशन और डिप्रेशन का सामना करना ही पड़ता है, जिसकी वजह से मेहनत का लाभ ठीक से मिल ही नहीं पाता है। क्योंकि जब दुर्भाग्य और दुख किसी व्यक्ति को घेरता है तो ऐसे समय में जो कोई भी जितनी भी मेहनत करता है उसकी मेहनत कोई भी रंग नहीं ला पाती है और उसकी मेहनत का कोई भी लाभ उसे मिल ही नहीं पाता है। अगर आपके जीवन में भी धन की बहुत सारी समस्याएं हैं तो आज के इस वीडियो में एक बड़े ही ज़्यादा खास प्रयोग के बारे में हम आपको बताएंगे जो नहाते समय ही सिर्फ आपको करना है। और अगर नहाते समय आप इस प्रयोग को करेंगे तो इससे दुर्भाग्य पूरी तरह से ही समाप्त हो जाता है और चारों दिशाओं से धन की प्राप्ति होती है, दुर्भाग्य पूरी तरह से उतर जाता है। और जब दुर्भाग्य उतर जाता है तो सौभाग्य की प्राप्ति होनी निश्चित ही है। लेकिन उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक करके कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिख दें, जिससे भगवान शिव की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। क्योंकि जिस भी व्यक्ति पर भगवान शिव की कृपा होती है वह अपने जीवन में हमेशा ही आगे बढ़ता ही चला जाता है और कोई भी चीज़ उसके रास्ते की बाधा बन ही नहीं पाती है। आपने खुद भी काफ़ी बार देखा होगा कि जब आप बहुत ज़्यादा उदास होते हैं और उस समय अगर आप नहाने जाते हैं और नहा कर आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हल्का सा महसूस करते हैं। वो ऐसा अक्सर इसीलिए होता है क्योंकि पानी में एक अद्भुत गजब शक्ति होती है जो नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर भगाती है। यही कारण है कि गंगा स्नान तीर्थ स्थान इसीलिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बताया जाता है, क्योंकि गंगा नहाने से सभी पाप धुल जाते हैं, ऐसा आपने भी सुना होगा। लेकिन जो प्रयोग आज हम आपको बताएंगे वो आपको अपने घर में ही नहाते समय कर लेना है। नकारात्मक ऊर्जा के ही कारण हर एक व्यक्ति बोझ सा अपने ऊपर महसूस करता है, क्योंकि सुख बहुत हल्का होता है जो बहुत जल्दी हवा की तरह उड़ जाता है। वहीं दूसरी ओर दुख बहुत भारी होता है जो आ तो जाता है लेकिन जाने का नाम ही नहीं लेता है। लेकिन अब से आप इस बात का ध्यान रखें कि जब भी आप सुबह नहाते हैं तो उस समय आपको अपने साथ एक चम्मच नमक लेकर जाना है और इस नमक को हाथ में पकड़ते हुए आपको ये मंत्र बोलना है जो कि इस प्रकार है, ओम मणि पद्मे हुम फट। बड़ा ही छोटा सा और बहुत ही आसान ये मंत्र है जो अनेक सिद्धियों को खोलने वाला है। बल्कि जो कोई भी व्यक्ति इस मंत्र की साधना करता है वह हर प्रकार के सुख को भोगता ही है और अपने जीवन में धन को आकर्षित करता है, सौभाग्य को आकर्षित करता है। लेकिन इसकी साधना होती कैसे है ये भी हम आपको जरूर अगले वीडियो में बताएंगे। लेकिन नहाते समय इस मंत्र का प्रयोग आप कर सकते हैं। सीधे हाथ में नमक पकड़कर आप इस मंत्र को 108 बार बोल दें। एक बार फिर से इस मंत्र को सुन लें, ओम मणि पद्मे हुम फट। ये बहुत आसान सा और जबान पर बैठने वाला मंत्र है, ओम मणि पद्मे हुम फट।
बस नमक को हाथ में पकड़कर इस मंत्र को बोलते हुए आप इस नमक को एक बाल्टी पानी में मिला दें और फिर उसके बाद इसी बाल्टी पानी से नहा लें। जैसे ही आप नहाकर बाहर निकलेंगे वैसे ही आपको इस प्रयोग की अनुभूति खुद ही हो जाएगी। ना जाने कितने कष्टों और बंधनों से आप मुक्त हो गए हैं। इस प्रकार आपको खुद ही लगने लगेगा, बिल्कुल हल्का आप महसूस करने लगेंगे, क्योंकि इस प्रयोग से चक्र जो इंसान के शरीर में होते हैं उसकी सभी ब्लॉकेज हट जाती है और जो अंदर शरीर में चक्र होते हैं उनमें ब्लॉकेज के कारण ही इंसान बस दुख को पाता है। तो आपको ये प्रयोग रोज लगातार करना है और जो दुख आपके शरीर पर भारी बन के बैठा हुआ है उसे उतार फेंकना है। इस प्रयोग को जब तक आप करें, जब तक पूरी तरह से आपको नहीं लगता है, अंदर से अनुभूति नहीं होती है कि दुख पूरी तरह से उतर चुका है, क्योंकि सिर्फ इसी प्रयोग से दुख उतरने लगेगा और जब दुख उतर जाएगा तो सुख का आना भी निश्चित है। इसी प्रकार की खास जानकारी सीखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें और इस खास जानकारी को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें, जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकें। ओम शांति।